तेलंगाना में 30 लवंबर को मद्दान खत्म होने के साथ ही पांच राज्यों के विधास बच नाव संपन हो गए हैं और एक्सेट पूर के नतीजें सामने आए हैं जिसमें दो राज्ये, 36 गड़ों तेलंगाना में कॉंग्रेस और अन्य दो राज्ये, मद्पिदेश और रा कि वो इन एक्सेट पूल के नतीजों पर विश्वास नहीं करती उन्हें खुद पर वरोसा है और कॉंग्रेस सभी राज्यों में सरकार बना रही है मुझे खुद पर वरोसा है, हम चार राज्यों सरकार बनाएंगे इसके साथिरोंने पिये मोदी पर निशाना साथते हुए कहा है कि प्रिधान मंतीर नरिन मोदी ने लोगों से वादा खिलाफे की जो वादेरोंने जनता से किये उन्हें पूरा नहीं किया, हम अपने पूते पर सरकार बना रहे हैं ये सर्वेई ही एक दूसरे की कार्ट कर रहे हैं तो हम तो विश्वास नहीं करते इन पर, मैं अपने अनुभव से बता रहा हूँ हूँ आपको बता दें कि अब रुजल्ट में केवल एक दिन का ही समय बचा हुआ है आज एक तारिक हो चुकी है और 37-37 दिसंबर को पांचों राज्यों के विधासभा चुनाव के परिणाम सब के सामने आ जाएंगे और इसाफ हो जाएगा कि आखिरकार कौन से राज्यों में किसकी सरकार बनती है खासतोर पर मत्विदेश, शत्रिसगर, राजिस्थान को काफी जादा एहम माना जा रहा है जहां पर भारती जुनता पार्टी और कॉंग्रिस के पीच कांटे की डक्कर समझ में आ रही है और सभी की निगाहें मत्विदेश की और जादा घिरी हुई है क्योंकि इस विधान सवाचनाओ को लोग सवाचनाओ का सेमी फाइनल भी माना जा रहा है देखना होगा कि आखिरकार कौन से राजिमे किसकी सरकार बनती है तमाम बड़ी कबरों पर हम आपको लगातार अपडेट डिद दिर हैंगे लेकिन तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब करना ना भूले